नमस्कार दोस्तों, Learning Book पे आप सभी का स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। सामान्य ज्ञान श्रृंखला में मध्यकालीन इतिहास पे हमारा आठवां सेट है और इस वीडियो के माध्यम से हम लोग आने वाले तमाम एग्जामों के लिए क्वेश्चन आंसर कवर करेंगे। दोस्तों, आप लोग के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि लेखपाल के लिए बावन सौ पदों की वैकेंसी आ रही है। तो ये समय है, आप लोग जी जान लगा दीजिए। अगर इस, इस समय आप लोग जी जान नहीं लगाएँगे, ऐसे तफरी में बिता देंगे लॉकडाउन के समय को, तो जान लीजिए आपके लिए सबसे बड़ा लॉस होने वाला है। आप निरंतर पढ़ते रहिए, कुछ ना कुछ डेली पढ़ते रहिए। यूट्यूब इतना अच्छा माध्यम आपको प्रोवाइड करा रहा है, आप डेली तमाम चैनल हैं उसमें आप लोग डेली कम से कम एक टारगेट बना लीजिए, कम से कम 100-200 क्वेश्चन डेली कवर करेंगे। मैं आपको डेली, अ, 30 से 40 क्वेश्चन, अ, 30 क्वेश्चन जियोग्राफी पे, 30 क्वेश्चन हिस्ट्री पे कवर करा रहा हूँ। अगर ऐसे ही आप 2-3 चैनल और फॉलो कर लें और लगभग रोज़ 2-300 क्वेश्चन कवर करें तो आने वाला exam जो 2-3 महीने बाद है, लेखपाल का हो गया, UPSI हो गया, UPP का जो फिर से exam आ रहा है, तो ये समय आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपको डेली कुछ ना कुछ पढ़ना है, समय व्यतीत नहीं करना है। स्टूडेंट के लिए हमेशा लॉकडाउन रहता है। एक स्टूडेंट जब तक सफल नहीं हो जाता उसके लिए लॉकडाउन का कोई मतलब नहीं रह जाता है। इसलिए मेहनत करिए, पढ़िए और निरंतर पढ़ते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ पढ़ते रहिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले आपको बता दूं, आप इस चैनल के लर्निंग, Learning Book के टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं और साथ ही साथ आप, अ, मुझे इस ट्विटर आईडी पे फॉलो भी कर सकते हैं। दोस्तों, इस Learning Book चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के बीच शेयर करिए, क्योंकि जितना बड़ा Learning Book फैमिली होगा आपके लिए उतना ही फ़ायदा रहेगा। हम आपके लिए अच्छे अच्छे कंटेंट ले आ पाएँगे, हमारा मनोबल बढ़ेगा, आपके लिए नए नए तरीके से और अच्छे तरीके से अच्छी क्वालिटी में वीडियोस प्रोवाइड करेंगे। तो दोस्तों, आप लोग वीडियोस को, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हम लोग अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज क्वेश्चन नंबरिंग में थोड़ी गलती हो गई है, जल्दी जल्दी में ये पीडीएफ तैयार करने में भी काफ़ी समय लग जाता है, तो आज नंबरिंग में थोड़ी गलती हो गई है, आप लोग उसको सुधार कर लीजिएगा। तबकात ए नासरी का लेखक कौन था? Option A Sheikh Jamaluddin, option B Alberuni, option C Minhaj us Siraj, option D Ziauddin Barani. चारों ऑप्शन आपके सामने हैं और आंसर भी आप लोग के सामने है, सी जियाउद्दीन बरनी।
तबकात ए नासरी का लेखक जी मिनहाज उस सिराज था। माफ करिएगा, जियाउद्दीन बर्नी मुंह से निकल गया, जबकि सही आंसर है सी मिनहाज उस सिराज। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अलाई दरवाजा का निर्माण किस सुल्तान ने करवाया? Option A Iltutmish, option B Balban, option C Alauddin Khilji, option D Firoz Tughlaq. काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है, कई बार exam में पूछा जाता है और अमूमन लोग गलत ही लगा के आते हैं। अगर आप लोग ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं अलाउद्दीन खिलजी, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। अलाउद्दीन अला, अलाई दरवाजा का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने कराया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और एक चीज़ और जान लेते हैं। अलाई दरवाजा का निर्माण 1310 से 1311 के बीच कराया गया था और अलाउद्दीन खिलजी का शासनकाल जो कई बार exam में पूछ लिया जाता है क्वेश्चन घुमा के, बारह सौ छियानवे से 1316 के बीच, बीस सालों सालों का शासनकाल था, लेकिन काफ़ी प्रभावशाली शासनकाल था। और अलाउद्दीन को सिकंदर सानी सेकंड के नाम से भी जाना था, जाना जाता है। और ये दुनिया जीतने का ख्वाब रखता था सिकंदर की तरह, और एक नया धर्म चलाना चाहता था, लेकिन अपने दोस्तों के कहने पर इसने ये अपना ख्वाब छोड़ दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी? Option A Lahore, option B Delhi, option C Ajmer, option D Lucknow. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी लाहौर थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी तो लाहौर थी और दिल्ली को राजधानी सर्वप्रथम इल्तुतमिश ने बनाया था। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ दिया जाता है। चलिए ये क्वेश्चन देखते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में किसकी मंगोल के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हो गई हुई? Option A Zafar Khan, option B Nusrat Khan, option C Alp Khan, option D Ulugh Khan. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है, जफर खां। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन भूमि उत्पाद पर लगने वाले करों को इंगित करता है? भूमि उत्पाद पर लगने वाले करों की बात हो रही है यहाँ पे। खराज, खुम्स, उम्र, मुक्तई। तो इसमें से आपको देखना है कौन सा भूमि उत्पाद पर लगने वाला कर था। खराज, जी हाँ बिल्कुल भूमि उत्पाद पर लगता था। खुम्स, ये खुम्स जो था ये युद्ध में जो लूट का धन होता था उसे खुम्स के नाम से जाना जाता था और एक बट्टा पाँच भाग सैनिकों को दिया जाता था, सॉरी एक बटा पाँच ये आपको राजकोष में जमा करना होता था, खुम्स जो लूट का धन होता था, और चार बटा पाँच सैनिकों में बांट दिया जाता था।
लेकिन अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक के समय यह रूल उल्टा हो गया। चार एक बटा पाँच आपको सैनिकों के बीच बांट दिया जाता था और चार बटा पाँच राजकोष में जमा हो जाता था। और देखते हैं तीसरा, उम्र भी आपका भूमि उत्पाद पर लगने वाला कर था और मुक्तई भी। तो एक तीन चार जिस ऑप्शन में होगा वो सही हो जाएगा। डी हाँ डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, एक तीन चार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तुगलकनामा के रचनाकार का नाम है। Option A Barni, option B Gulbadan Begum, option C Amir Khusro, option D Isami. दोस्तों अगर आप लोग अमीर खुसरो के साथ सी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। तुगलकनामा के रचनाकार अमीर खुसरो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत में मोहम्मद गौरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? Option A Tajuddin Yildiz, option B Qutubuddin Aibak, option D Shamsuddin Iltutmish, option D Nasiruddin Qubacha. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं कुतुबुद्दीन ऐबक, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। मोहम्मद गौरी का कोई अपना बेटा नहीं था, तो अपने जीते हुए प्रदेशों को उसने अपने गुलामों के गुलामों को सौंप कर वह अपने वतन लौट गया। और कुतुबुद्दीन ऐबक ने बारह सौ छः ईस्वी में अपना राज्याभिषेक कराया और गुलाम वंश का नींव डाली और बारह सौ दस ईस्वी में पोलो खेलते हुए घोड़ों से गिरकर घोड़े से गिरकर इसकी मृत्यु हो गई। उसके बाद इसका बेटा आराम शाह ने शासन किया, उसके बाद इल्तुतमिश ने और उसके बाद इल्तुतमिश की बेटी रजिया सुल्तान ने शासन किया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस सुल्तान के काल में खालिसा भूमि अधिक पैमाने पर विकसित हुई? चारों ऑप्शन आपके सामने हैं। गयासुद्दीन बलबन, दूसरा अलाउद्दीन खिलजी, सी मोहम्मद बिन तुगलक, डी फिरोज शाह तुगलक। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, अलाउद्दीन खिलजी। अट्ठानबे का बी अलाउद्दीन खिलजी। अमीर कोही कृषि विभाग नामक एक नया विभाग के सुल्तान द्वारा शुरू किया गया था। Alauddin Khilji, B Firoz Tughlaq, C Mohammad bin Tughlaq, D Sikandar Lodi. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जामों में रिपीट किया जाता है। कुछ ऐसे क्वेश्चन दोस्तों हो जाते हैं जो ट्रेडमार्क हो जाते हैं, हर exam में कहीं ना कहीं पूछ लिया जाता है। ये उन्हीं में से एक है, कई बार exam में रिपीट होता है। अगर आप लोग भी exam की तैयारी कर रहे होंगे तो ये क्वेश्चन आपके सामने से कई बार गया होगा। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं मोहम्मद बिन तुगलक, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। इस विभाग का मुख्य कार्य था मालगुजारी की व्यवस्था की देखभाल करना तथा भूमि की जो भूमि खेती जो भूमि खेती योग्य नहीं तो उनको खेती योग्य बनाना, मतलब बंजर भूमि को खेती योग्य बनाना। कृषि अमीर कोही विभाग का ये काम था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रगामी भूमिका निभाई? ए ब्रजभाषा, बी अवधि, सी खड़ी बोली, डी भोजपुरी। ये क्वेश्चन भी दोस्तों कई बार एग्जाम में घूमता रहता है इधर उधर, ट्रेडमार्क क्वेश्चन है, वीआईपी क्वेश्चन है, आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा। अमीर खुसरो ने खड़ी बोली के विकास में अग्रणी भूमिका निभाई, ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तैमूर लंग ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? Option A Alauddin Khilji, option B Bahlul Lodi, option C Firoz Tughlaq, option D Nasiruddin Mahmud Tughlaq. तो दोस्तों तैमूर लंग ने तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में तुगलक वंश के अंतिम शासक नसीरुद्दीन महमूद तुगलक यानी ऑप्शन डी के समय में आक्रमण किया था। जी हाँ, डी बिल्कुल सही है, नसीरुद्दीन महमूद तुगलक। तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में तैमूर लंग ने आक्रमण किया था। कई बार ईस्वी टाइम पूछ लेता है किस सन में आक्रमण किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत में पोलो खेल का प्रचलन किया। ऑप्शन ए यूनानियों ने, ऑप्शन बी अंग्रेजों ने, ऑप्शन सी तुर्की ने, ऑप्शन डी मंगोलों ने। दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, तुर्की ने। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु भी पोलो खेलते हुए हो गई थी 1210 ईस्वी में घोड़े से गिरकर। कई बार ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किसने एक तरफ संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के निर्गत किए? Option A Muhammad bin Qasim, option B Mahmud Ghaznavi, option C Sher Shah, option D Akbar. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, महमूद गजनवी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अलाउद्दीन खिलजी ने के निम्न सेनाध्यक्षों में से कौन सा तुगलक वंश का प्रथम सुल्तान बना? Option A Ghazi Malik, option B Malik Kafur, option C Zafar Khan, option D Uzbek Khan. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है, गाजी मलिक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से किस राजवंश के अंतर्गत विजारत का चरमोत्कर्ष हुआ? विजारत से तात्पर्य है आपका मंत्री परिषद से। Option A Ilbari, option B Khilji, option C Tughlaq, option D Lodi. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है। तुगलक वंश के समय विजारत अर्थात मंत्री परिषद का चरमोत्कर्ष हुआ।
कथन और कारण आपको ऑप्शन के साथ बताना है। अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण अभियान धन प्राप्ति के अभियान थे। कारण, वह दक्षिणी राज्यों को कब्जे में करना चाहता था। तो दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण अभियान धन प्राप्ति के अभियान थे, बिल्कुल सही थे, बिल्कुल सही है। वह दक्षिण राज्यों के कब्जे करना चाहता था, ये सही नहीं है। तो इसमें ए सही और आर गलत हो जाएगा। जी हाँ, सी सही है, ए सही किंतु आर गलत। अलाउद्दीन खिलजी दक्षिण भारत धन प्राप्ति का अभियान थे। तौल की सबसे छोटी इकाई कौन है? ऑप्शन ए रक्ती, ऑप्शन बी मासा, ऑप्शन सी तोला, ऑप्शन डी द्रोण। दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है, रक्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो दरबार में रहे। चारों ऑप्शन आपके सामने हैं। अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में रहे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किसने सल्तनत काल में प्रचलित डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया? तो इसका आंसर है सी। अगर आप लोग सी के साथ जा रहे हैं, इब्न बतूता, जो कि तेरह सौ तैंतीस में मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था और यह मोरक्को से भारत आया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तैमूर लंग ने किस वर्ष में भारत पर आक्रमण किया? देखिए ये क्वेश्चन पूछ लिया गया है, तो अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है, तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में उस समय तुगलक वंश का अंतिम राजा शासन कर रहा था, मतलब उस समय तुगलक वंश के अंतिम राजा का कार्यकाल चल रहा था जब तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया। दिल्ली के किस मुस्लिम शासक के निधन पर इतिहासकार बदायूनी ने कहा राजा को अपनी प्रजा से तथा प्रजा को अपने राजा से मुक्ति मिली? काफी बार ये कथन पूछ लिया जाता है, किसने किस राजा के विषय में कहा जाता है। तो सल्तनत काल का सबसे पढ़ा लिखा राजा मोहम्मद बिन तुगलक था, जिसके विषय में यह कहा जाता है ऑप्शन बी मोहम्मद बिन तुगलक, क्योंकि मोहम्मद बिन तुगलक के कुछ ऐसे निर्णय थे जो काफ़ी उल्टे पड़े और बाद में उनको सही करना पड़ा। और हालाँकि होशियार तो ये काफ़ी ज़्यादा था, लेकिन वही है ना कि डिसीजन हमेशा इसके किस्मत खराब थी, जो कि हर डिसीजन इसके विपक्ष में चला गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कौन सा सुल्तान नया धर्म चलाना चाहता था किंतु उलेमाओं ने विरोध किया?
Option A Balban, option B Alauddin Khilji, option C Mahmud bin Tughlaq, option D Iltutmish. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं अलाउद्दीन खिलजी, तो आप लोग बिल्कुल सही है। और अलाउद्दीन खिलजी एक नया धर्म चलाना चाहता था, लेकिन उसके वफादार मित्र अलाउल मुल्क के कहने पर उसने यह विचार त्याग दिया। दिल्ली में कौन सा ऐतिहासिक स्मारक भारतीय तथा फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण है? Option A Qutub Minar, option B Lodi का मकबरा, ऑप्शन सी हुमायूं का मकबरा, ऑप्शन डी लाल किला। दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, हुमायूं का मकबरा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दिल्ली का सुल्तान जो दान दक्षिणा के बारे में काफ़ी ध्यान रखता था और इसके लिए एक विभाग दीवान खैरात दान विभाग स्थापित किया। तो Option A Iltutmish, option B Firoz Tughlaq, option C Ghiyasuddin Shah, option D Bahlul Lodi. तो सही ऑप्शन है आपका फिरोज तुगलक। फिरोज तुगलक ने दीवान खैरात विभाग की स्थापना की। निम्नलिखित में से किस संगीत वाद्य को हिंदू मुस्लिम गायन गान वाद्यों का सबसे श्रेष्ठ मिश्रण माना गया है? Option A veena, option B dholak, option C sarangi, option D sitar. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ सितार के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। सितार वाद्य यंत्र को हिंदू मुस्लिम गान वाद्यों का सबसे श्रेष्ठ मिश्रण माना गया है। तो दोस्तों आज के लिए क्वेश्चन आंसर समाप्त हुए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो आप प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।